Hello guys, welcome to wifistudy studios. मेरा नाम है आकाश चतुर्वेदी और आप सभी के लिए सबको पता है कि दोस्तों SSC CGL TIER- 1 का रिजल्ट आ चुका है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक अपना रिजल्ट नहीं देखा है दोस्तों तो प्लीज सभी लोग जाकर रिजल्ट देख लीजिए। रिजल्ट देखने का तरीका क्या है मैं सभी को बता देता हूँ। गाइस सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको अपने गूगल पे सर्च करना है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गूगल पे गाइस आपको सर्च करना है S S C dot N I C dot in, ठीक है। आप जैसे ही दोस्तों इस, इस साइट को गूगल पे सर्च करेंगे आपके सामने इस तरीके से एक साइट ओपन होकर आएगी। इसमें सबसे पहले ही जो लिंक है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि 26 नवंबर का, जो कि है declaration of result of combined graduate level examination tier 1 2020 का, ठीक है। आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही दोस्तों आप आएंगे इस तरीके के पीडीएफ पर। वो पीडीएफ मैंने पहले से ओपन करके रखी हुई है। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते होंगे कि SSC ने जो अपना जो रिजल्ट जारी किया है उसमें सबसे पहले तो यहाँ पर उन्होंने 3 रोल नंबर दिए हैं। गाइस इसमें से आपका तो कोई रोल नंबर नहीं है, नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये सारे के सारे जो रोल नंबर आप देख पा रहे हैं ये सारे के सारे तीनों के तीनों रोल नंबर जो है ये कैंसिल कर दिए गए हैं, क्योंकि ये रोल नंबर पाए गए थे कि ये लोगों ने एग्जाम 2 बार दिया हुआ है सीजीएल का। तो ये देख लेना, इसमें से आपका कोई रोल नंबर तो नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। सो गाइस यहाँ पर आगे अगर हम चलें तो यहाँ पर देखिए सभी को पता है कि भाई टीयर 1 में जब आप क्वालिफाई करोगे तो आप टीयर 2 टीयर 3 के लिए आप आगे जाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर टीयर 2 के लिए जो भी आगे गए हैं तो अलग-अलग है, जैसे कि जनरल स्टडीज, फाइनेंस और अकाउंट्स में, स्टेट्स में और अलग-अलग जो पेपर 2 उनका होता है, पेपर 1 पेपर 2। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सबसे पहली जो कट ऑफ आप देख सकते होंगे यहाँ पर दिया है, ये है दोस्तों general studies finance and accounts के लिए, ठीक है। तो जो भी लोग आगे गए हैं टीयर 1 का एग्जाम क्वालिफाई करके उनके नाम, सॉरी उनकी जो कट ऑफ रहेगी दोस्तों इस प्रकार से रहेगी। तो आप सभी लोग अपना अपना जो नंबर है वो चेक कर सकते हैं, अपनी जो रैंक है वो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये सारे के सारे आप देख सकते होंगे यहाँ पर कि जो कट ऑफ मार्क्स है दोस्तों वो है आपका 145.2 और यहाँ पर अगर जनरल की कट ऑफ बोले तो यह है 167 है ना। और टोटल कैंडिडेट्स जो है वो लगभग 1228 है और सभी का मिला जुला के लगभग 5429 यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जो कि यहाँ पर आपके टीयर 2 के लिए आगे गए हैं जनरल स्टडीज कैटेगरी। आगे अगर दोस्तों यहाँ पर चलते हैं तो यहाँ पर वो कैंडिडेट्स जिन्होंने टीयर 1 क्वालिफाई किया है, पेपर 1 पेपर 2 आगे जाएंगे स्टैटिस्टिक्स में। तो यहाँ पर दोस्तों जो कट ऑफ गई है वो अनरिजर्व्ड यानी जनरल की 153, S C S T category 124, 122, OBC वगैरह सभी दी हुई है, आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर जो आपका टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट आगे गए हैं वो गए हैं 11,212। आगे चलते हैं गाइस। सो यहाँ पर अगर आप देखें तो तीसरा कैटेगरी दोस्तों जो कि candidates qualified in tier 1 for appearing for tier 2 जो कि होगा आपका वो इस तरीके से दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते होंगे मार्क्स यहाँ पर जनरल के जैसे कि है 132, उसके बाद S C S T category और टोटल है यहाँ पर 11,000 लगभग लगभग सॉरी एक लाख चौदह हजार एक सौ पैंतीस है ना, एक लाख चौदह हजार एक सौ पैंतीस।
ठीक है, और ऊपर वाले में जो था वो कितने कैंडिडेट्स थे, 5000, और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर थे आपके 11,212 कैंडिडेट्स, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये पूरी की पूरी लिस्ट जारी हुई है, आप देख सकते होंगे। और कुछ लोगों के जो रोल नंबर्स हैं वो अभी रोक लिए गए हैं, बताएंगे बाद में उसको, उसका कुछ रीजन होगा। और इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ जो है वो जारी कर दी गई है। तो आप सभी लोग अपना अपना जो आ, आ, <clears throat> रिजल्ट है दोस्तों प्लीज़ वो लोग सभी लोग चेक कर लीजिएगा सीजीएल का टीयर वन, और आप लोगों ने आई होप कुछ लोगों ने चेक कर भी लिया होगा। तो सभी लोग चेक करिए, बताइए दोस्तों कमेंट्स में थे कितने लोग आप में से कितने लोग जो है क्वालिफाई कर गए हैं, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों मैसेज आना शुरू हो चुके हैं हमें भी, और काफ़ी स्टूडेंट्स हमारे भी काफ़ी स्टूडेंट्स आप में से क्वालिफाई करते जा रहे हैं। अगर आप भी क्वालिफाई हुए हैं तो सभी लोग दोस्तों एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप में से कितने लोगों ने क्वालिफाई किया। और दोस्तों प्लीज़ आगे जाइएगा। देखो रीजनिंग का खेल आपको पता है इसी तक था, बस टीयर वन तक, उसके आगे तो खेल खत्म ही है। तो रीजनिंग का खेल हमारा साथ इतना ही था, तो जितना भी आप लोगों ने पढ़ा रीजनिंग में उतना आपने बेस्ट किया और आपने क्वालिफिकेशन मतलब क्वालिफाई कर लिया आप। अब आगे टीयर टू में प्लीज़ बढ़िया से तैयारी करिएगा। और जैसे कि यहाँ पर लास्ट में आपने शायद देखा होगा कि यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों डेट भी लिखी हुई है, अगर कोई भूल गया हो, कोई सोच रहा हो कि अभी डेट भी आनी बाकी है, तो डेट दोस्तों आई थिंक सभी को पता होनी चाहिए। सो पेपर की जो डेट रहेगी आपकी टीयर वन टीयर टू की यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो गाइज यहाँ पर जो टीयर टू का एग्जाम है वो 28 जनवरी से 29 जनवरी तक होगा, और जो टीयर थ्री का पेपर है वो 6/2/2022 यानी कि 6 फरवरी 2022, ठीक है। तो ये डेट ऑब्वियसली बात है कि पहले से जो है बता दी गई थी, तो आप लोग इसको भूलिएगा मत बिल्कुल भी, ठीक है। सभी लोग प्लीज दोस्तों यहाँ पर कर लीजिएगा। बाकी जो फाइनल आंसर की होगी स्टैंडर्ड फॉर्म में वो 3/12/2021 तक जो आपको बोली गई है कैंडिडेट्स है, ये पूरा एक बार देख लीजिए, चेक कर लीजिएगा। तो आई होप कि आप लोगों का टीयर टू भी अच्छा ही जाए, बढ़िया जाए। सभी लोगों का जो क्वालिफाई किए हैं उन सभी का बहुत बहुत दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशंस, और बहुत बढ़िया आपने परफॉर्म किया होगा तभी। बाकी दोस्तों अगर आप आगे कोई एग्जाम अभी दे रहे हैं, मान लीजिए ssc gd या फिर railway का भी, जैसे कि आज group d का भी नोटिफिकेशन आ चुका है, तो सभी लोग प्लीज़ दोस्तों उसका भी आप क्लियर करिए। और रीजनिंग में डेली रात 10 बजे क्लास हो रही है wifistudy यूट्यूब चैनल पर, आप लोग आइए उस क्लास में। तो रीजनिंग के लिए जितना भी आपको पढ़ना है आप उस क्लास में आइए, आप लोगों को, और Unacademy पर आइए 2 बजे 5 बजे डेली क्लासेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। और ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और खुश रहिए, और टीयर टू एग्जाम भी क्वालिफाई करके बढ़िया से कमेंट करिए और बताइए कि आपका सिलेक्शन, पहले तो बताओ भाई कमेंट करके टीयर वन में होगा कि नहीं, और उसके बाद आगे जाइए टीयर टू में, और होप सो सभी का सिलेक्शन हो जाए। पढ़ते रहो, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों सिलेक्शन हो जाएगा। ईमानदारी से पढ़ोगे तो सिलेक्शन होगा, ठीक है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सभी का, thank you so much, take care, जय हिंद।